धोनी जैसा तेज दिमाग, गांगुली जैसी दहाड़, अब टीम इंडिया का बनेगा खेवनहार। पावरफुल पांड्या ने BCCI को झुकाया, अच्छे अच्छे सुरमाओं को बाहर का रास्ता दिखाया। आखिर धोनी के बाद अच्छे कप्तान के सूखे को क्या खत्म कराएंगे? क्या 2023 में टीम इंडिया को वर्ल्ड कप जिताएंगे? जी हां, जैसे श्रीलंका के खिलाफ होने वाली टी ट्वेंटी और वनडे सीरीज का ऐलान हुआ, यह साफ हो गया कि कुछ खिलाड़ियों का करियर अब अंत के नजदीक है। कुछ खिलाड़ियों का टी ट्वेंटी करियर खत्म होने वाला है। BCCI की सिलेक्शन टीम ने यह बता दिया है कि टीम इंडिया की आने वाले वक्त में कमान हार्दिक के हाथों में होगी और हार्दिक ने आते ही अपने अंदाज में अपना रुतबा दिखाना शुरू भी कर दिया है। हार्दिक ने यह साफ कर दिया है कि अगर वो टीम के कप्तान रहेंगे तो धोनी की तरह टीम उनके पसंद की चुनी जाएगी। तो चलिए सबसे पहले हम आपको टी ट्वेंटी और वनडे के स्क्वाड के बारे में बताते हैं, जिसका चयन बीते कल के दिन हुआ और हार्दिक ने टीम सिलेक्शन में जो कुछ भी दादागिरी दिखाई है उसकी पूरी रिपोर्ट हम आपको यहां बताते हैं। टीम इंडिया की टी ट्वेंटी स्क्वाड में उम्मीद के मुताबिक हार्दिक को कप्तान बनाया गया है, तो वहीं राहुल की जगह पर सूर्य को कप्तान की जिम्मेदारी दी गई है। इन दोनों के अलावा ईशान किशन विकेट कीपर के रूप में, ऋतुराज गायकवाड़ बैट्समैन के रूप में, शुभमन गिल, सूर्य कुमार यादव जो कि वाइस कैप्टन बने हैं। इसके अलावा दीपक हुडा, राहुल त्रिपाठी, संजू सैमसन, वाशिंगटन सुंदर, युजवेंद्र चहल, अक्षर पटेल, अर्शदीप सिंह, हर्षल पटेल, उमरान मलिक, shivam mavi, मुकेश कुमार को जगह दी गई है, जो कि ये टी ट्वेंटी स्क्वाड है। तो वहीं वनडे टीम के लिए रोहित शर्मा कैप्टन है, शुभमन गिल, विराट कोहली, सूर्य कुमार यादव, श्रेयस अय्यर, केएल राहुल, ईशान किशन, hardik pandya को एक बार फिर से वाइस कैप्टन बनाया गया है। वहीं वाशिंगटन सुंदर, युजवेंद्र चहल, कुलदीप यादव, अक्षर पटेल, मोहम्मद शमी, मोहम्मद सिराज, उमरान मलिक, अर्शदीप सिंह को मौका दिया गया है। लेकिन अगर इन दोनों स्क्वाड पर एक नजर दौड़ाएं तो साफ है कि टी ट्वेंटी में चार बड़े खिलाड़ियों का पत्ता कट गया है। रोहित, विराट, पंत और राहुल को टी ट्वेंटी टीम से बाहर का रास्ता दिखाया गया है। वजह साफ है कि विराट को छोड़ दे तो बाकी तीनों खिलाड़ियों का टी ट्वेंटी में प्रदर्शन इस वक्त कुछ खास नहीं चल रहा। इस टीम के बाद यह साफ हो गया है कि आने वाले टी ट्वेंटी विश्व कप को ध्यान में रखते हुए BCCI हार्दिक की कप्तानी में बड़े कदम उठाने के लिए तैयार है। इतना ही नहीं, हार्दिक ने कप्तान बनते ही धोनी की स्टाइल में अपनी दबंगई दिखानी भी शुरू कर दी है। श्रीलंका के खिलाफ टी ट्वेंटी सीरीज में आईपीएल का असर दिखना शुरू हो गया है। हार्दिक की कप्तानी वाली टी ट्वेंटी में shivam mavi को मौका दिया गया है और shivam mavi को आईपीएल के ऑक्शन में हार्दिक की कप्तानी वाली गुजरात टाइटंस ने भी खरीदा है। ऐसे में हार्दिक shivam mavi को मौका देकर ये देखना और परखना चाहते हैं कि इस गेंदबाज में कितना दम है। वहीं मुकेश कुमार को भी उनकी शानदार गेंदबाजी का इनाम मिला है और उन्हें टीम में जगह दी गई है। टी ट्वेंटी में संजू सैमसन की भी वापसी हुई है, लेकिन वनडे सीरीज में उन्हें बाहर का रास्ता दिखाया गया है, जो कि मतलब साफ है कि टीम मैनेजमेंट संजू को लेकर अभी भी सीरियस नहीं है और उनके करियर को बर्बाद करने के पक्ष में लगी हुई है। लेकिन सबसे बड़ा हैरानी कर देने वाला फैसला पंत को लेकर आया।
जिसको लेकर पूरा देश कह रहा था कि आखिरकार क्यों बार बार मौका इन्हें दिया जा रहा है जब इनकी फॉर्म आउट ऑफ फॉर्म चल रही है। लेकिन जिस तरीके से जनता ने सेलेक्टर्स को निशाने पर लिया, उसका हालिया रिजल्ट सामने देखने को मिल रहा है और टी ट्वेंटी वनडे दोनों फॉर्मेट से पंत को बाहर का रास्ता दिखा दिया गया है। तो वही दूसरी तरफ एक खुशी देखने को मिल सकती है कि टीम ने रफ्तार के किंग उमरान मलिक को दोनों फॉर्मेट में जगह देकर यह साफ कर दिया है कि उमरान की रफ्तार अब बेकार नहीं जाने वाली है। अगर इस खिलाड़ी ने बेहतर गेंदबाजी की तो आने वाले वक्त में उमरान मलिक टीम इंडिया के एक अहम खिलाड़ी बनने वाले हैं। तो टीम इंडिया के इस प्लेइंग इलेवन पर आपका क्या कहना है और ऋषभ पंत के बाहर होने को आप किस तरह से देखते हैं, हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में दें। साथ ही साथ आप ये बताइएगा कि क्या अब भी टी ट्वेंटी और वनडे दोनों का कप्तान हार्दिक को बना देना चाहिए।